नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg। आज हम बात करेंगे कुछ ऐसी मान्यताओं की जो जाने अनजाने हमारे जीवन से जुड़ी हुई है। अब जैसे हमारे यहाँ कहते हैं, जूते चप्पल उल्टा नहीं होना चाहिए, ना ही एक दूसरे पर चढ़े हुए होना चाहिए और ना ही बिखरे हुए रखना चाहिए। आखिर क्यों? इसके पीछे क्या मान्यता है? जूता और चप्पल अगर उल्टे पुल्टे हैं तो आपकी किसी से लड़ाई झगड़ा हो सकती है, ऐसा माना जाता है। घर के बाहर अगर आप जूते चप्पल उल्टे हो गए हैं, आपने खोल के रखा है तो तुरंत सीधा कर दें। किसी अन्य का भी है, आपकी नज़र पड़ चुकी है तो सीधा कर दें, नहीं तो आपकी किसी से लड़ाई हो सकती है, वाद विवाद होने की संभावना बढ़ जाती है। वैसे तो जूते चप्पल को कई बार कई लोग नज़र दोष या फिर अनहोनी से भी बचने का टोटका भी मानते हैं, इसलिए अपनी गाड़ी के पीछे आप देखिएगा टूटा हुआ जूता चप्पल लटका देते हैं। इससे कहते हैं नज़र नहीं लगती है। कुछ लोग मानते हैं शनिवार के दिन मंदिर में जूते चप्पल छोड़ आए तो बुरा ग्रह पीछा छोड़ देगा, या फिर अगर आपके जूते चप्पल किसी ने चोरी कर लिए तो ये आपके लिए अच्छा शकुन होता है। तो इसी कड़ी में हम आज बात करते हैं, आप किस कलर के जूते चप्पल पहनते हैं और आपको सफलता मिलती है या नहीं मिलती है, इससे भी जुड़ी हुई है। आपका जूते चप्पल का कलर बहुत मायने रखता है। ब्राउन कलर या कॉफ़ी कलर, इस कलर का अगर आप जूते या चप्पल पहनते हैं तो बनते हुए काम बिगड़ने की संभावना ज़्यादा रहती है, इसलिए ब्राउन या कॉफ़ी कलर का जूता चप्पल पहनने से बचिए। अगर आप लिखा पढ़ी का भी काम करते हैं तो कॉफ़ी कलर या डार्क ब्राउन कलर का जूता आपके लिए भी अशुभ रहता है। जब भी आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं या जॉब की ढूँढने के लिए जा रहे हैं तो कभी भी फटे पुराने पैबंद लगे हुए या कभी-कभी लोग क्या करते हैं, थोड़े से कहीं से उखड़ गए हैं तो कुछ लगा के वहाँ पे चिपका दिए और उसी को पहन लिए, तो ऐसे जूते चप्पल ना पहने, वरना आपको असफलता हाथ लग सकती है। कम दाम के ही पहने, पर ढंग के पहने, सलीके के पहने, साफ सुथरा हो, सही कंडीशन में हो। जूते चप्पल पहन के बाहर तो आप भोजन कर सकते हैं क्योंकि आपका बस नहीं है उस पर, लेकिन घर में कोशिश करें कि जूते चप्पल खोल कर ही भोजन करें। और घर में जूते चप्पल कभी भी इधर उधर बिखेर कर नहीं रखना चाहिए, उन्हें क्रम में सजा कर रखें और हमेशा ध्यान दें एक पे दूसरा जूता चप्पल चढ़ा हुआ ना हो।
हमारे हिंदू धर्म में बहुत सी मान्यताएँ हैं और हर छोटी बड़ी चीज़ों को शुभ और अशुभ से जोड़कर देखा जाता है। हर व्यक्ति चाहता है उसे किसी भी तरह की कोई अशुभता उनको मतलब जीवन में प्रभाव ना डाले और कार्य भी सुचारू रूप से चलती रहे। तो आपके घर का जूता चप्पल ज्योतिष के मुताबिक भी आपके जीवन पे प्रभाव डालता है। कभी भी टूटी फूटी हुई जूते चप्पल यूज़ ना करें और जब आपका जूता चप्पल टी, टूट जाता है तो उसे संभाल के मत रखिए कि बाद में ठीक करा लेंगे। नहीं, ये नकारात्मक शक्तियों को खींचता है, इसलिए इसे बाहर का रास्ता दिखा दें तो ज़्यादा अच्छा है। कभी भी घर के चौखट पे, दहलीज पे, यानी ठीक मुख्य दरवाज़ा जहाँ बंद होता है, बीचों बीच जूता चप्पल नहीं रखना चाहिए, खासकर खड़ी करके। घर में पॉजिटिव एनर्जी प्रवेश नहीं कर पाती है, इस बात का हमेशा ध्यान रखिएगा। और दरवाजे पर, जैसे आपने घर में इन किया, दरवाजे पे ही जूते चप्पल उतार दिए, ऐसा भी नहीं करना चाहिए, वरना आपके घर में बरकत नहीं होगी। जब भी जूते चप्पल खोलना है, घर के अंदर आइए, फिर खोलिए। कभी भी गिफ्ट में मिले हुए जूते चप्पल नहीं पहनने चाहिए। ऐसे जूते आदमी को कभी ऊपर उठने नहीं देता। अगर आपको किसी ने गिफ्ट किया है जूता चप्पल तो इसका मतलब है वो अपना दुर्भाग्य आपको दे चुका है। और किसी से गिफ्ट में कभी जूता चप्पल ले भी नहीं, जब भी लें पैसे देकर लें। और आ, वैसे तो कहते हैं अगर जूता चप्पल चोरी हो जाता है तो धन हानि होता है, लेकिन बहुत सारे जगह इसे शुभ माना जाता है। खासकर अगर आपका शनिवार के दिन जूता या चप्पल चोरी हो जाता है तो ये शुभ होता है। और बहुत सारे लोग छोड़ के भी आते हैं। अपने किचन में कभी भी जूते चप्पल ना ले जाएँ, खासकर गंदे जूते चप्पल। अगर साफ आप रखते हैं यूज करने के लिए तो वो अलग चीज़ है। ऐसा करने से अगर आप गंदे जूते चप्पल पहनते हैं या बाहर के पहने हुए ही जूते चप्पल पहन के चले जाते हैं तो अन्न का और अग्नि का अपमान होता है, इसलिए इन बातों का ध्यान रखिएगा। अगर कोई शुभ कार्य के लिए निकल रहे हैं तो जैसा हमने पहले भी कहा है तो ब्राउन कलर का जूता ना पहने, वरना बने बनाए हुए कार्य आपके बिगड़ सकते हैं। आप जब भी तिजोरी लॉकर खोलते हैं, जहां आप धन रखते हैं, तो जूता चप्पल पहने हुए मत खोलिए, खाली पैर रहना चाहिए। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी का अपमान नहीं होता है, वरना अपमान होता है। इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए। और हमारे वास्तु के अनुसार अपने घर के पूर्व और उत्तर कोना, जो भगवान का कोना है, ईशान कोना है, भूल कर भी जूता चप्पल नहीं रखना चाहिए और ना ही उतारनी चाहिए उस कोन में। अब उस कोन में तो भगवान का स्थान है, भगवान रहते हैं, तो अब भगवान दोनों हाथों से आपको आशीर्वाद दे रहे हैं और वहाँ पे आप जूते चप्पल खोल के रख देंगे तो भला भगवान आपको कैसे आशीर्वाद देंगे। इसलिए हमेशा उस कोन को साफ सुथरा रखें और भूल कर भी टॉयलेट है, बेडरूम है, जूता चप्पल इस तरह की चीज़ें ना रखें। अगर बेडरूम है भी तो गेस्ट रूम रखें, खुद ना रहें, ना ही बच्चों को रखें।
फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा होगा। प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद। हर हर महादेव।